नमस्कार में बर्खा में वड़े और आप देख रहे हैं HP News 24 आज हमारी टीम आपको नर्सिंगर ब्लोग के महले बाल विकास विभास के परियोजना अधिकारी से मुलाकात कराते हुए नर्सिंगर ब्लोग में आगनवाडी केंदरों के क्या इस सती है शासन से कितनी योजना आ रही है इस खबर में पयोजना अधिकारी विनिता शर्मा से खाक चरचा देखिए पूरी खबर 281, 281 इस में से भवन किनकिन तो स्विक्रत हुआ बने किन बने किसके भवन देखिए भवन तो 153 स्विक्रत हुए थे और 153 में से वर्तमान में 93 विभागे भवन में आगनवाडी संचाले थे 21 बवन मनरेगा योजना अंतरगत अभी पैंडिंग है उनका काम कुछ कुछ काम बचा हुआ है और 12 से 13 बवन अभी आप्रारम विस्तिती में है और पुराने जो ICDS और BRGF के भवन थे उस में से 4 बवन जतीग्रस्त भी हुए है और कुछ बवन जो सुईक्रत हुए थे उनकी राशी भी वापस की गई है जनपत पंचायक द्वारा जी बजट परियोजना से मांग की जाती है कि आप अपने बिवागी बवनों के नाम हमें प्रेशित करें वरिष्ट कारयाले हमसे नाम मांगता है समय समय पर और हमारे दौरा जनकारी दे दी जाती है कि कहां कहां आवश्यक्ता है इसका कोई fix criteria नहीं है बजट के संबंध में हमें जनकारी नहीं रहती है हमें सिर्फ इतना पूचा जाता है कि अगर आपके विवागी भवन हैं जिन में मरम्मत या रंगाई पुताई की आवश्यक्ता है तो आप उनके नाम प्रेशित करें और लिस्ट में नाम दे देते हैं जर्जर भवन की सूची हमारे द्वारा वरिष्ट कार्याले को प्रेशित की गई है और अभी सैंक्षन तो नहीं आया है उनका मरम्मत का जी ग्रामी निस्तर पर 200 रुपए किराया निर्धारिथ है और शेहरी चेत्र में किराया निर्धारण प्रादान मंत्री मात्रवन्ना योजना गर्वतियों के लिए है पर अनौपचारिक शिक्षा इस तरह से योजनाइस अंचालेता है बच्चों के लिए पोशन जो वहार आते हैं महिने में कितने पहुंच वित्रान होता है यह पर हित्गराही चार पैकेट है चार मंगलवार के हिसाब से और जिस महा में पांच मंगलवार है तो पांच पै करता है अंच मने खांचार बाल तो पैकेट करता है तो ईके लिए ऊल्यवा है यह पांच पांच पैके लिए लिए है विस से आये अंच